नमस्कार दोस्तों, घरेलू नुस्खों के ज्ञान चैनल में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों, हमारा शरीर दुनिया की सबसे कॉम्प्लिकेटेड मशीन है और इस मशीन के सही संचालन के लिए हम तरह-तरह के खाद्य पदार्थ और औषधियों का सेवन करते हैं। हमारे रसोई घर में उपयोग होने वाली खाद्य सामग्री अपने आप में औषधियों का भंडार है, परंतु हम फिर भी जाने अनजाने में या जानकारी के अभाव के कारण खाद्य पदार्थों के बचे अवशिष्टों को वेस्ट समझकर उन्हें फेंक देते हैं। फालतू और बेकार समझी जाने वाली चीज़ों का भी सदुपयोग खोज लेना चतुराई और बचत करने की सूझबूझ का सूचक होता है। आइए दोस्तों, जानते हैं फालतू चीज़ों का उचित उपयोग और सदुपयोग कैसे करें। अक्सर हम सभी लोग आलू उबालने के बाद उसके बचे हुए पानी को फेंक देते हैं, परंतु इसके बचे हुए पानी को फेंकना नहीं चाहिए। इसका उपयोग या तो आप सब्जी बनाने में कर लें या फिर चांदी के जेवर और बर्तन को कपड़ा गीला करके उसे रगड़ के साफ़ करने में भी कर सकते हैं। paneer फाड़ने के बाद इसके पानी को फेंके ना, इसके पानी में थोड़ा सा दही डालकर रात भर के लिए रख दें और अगली सुबह इससे kadhi बनाएं। kadhi बहुत ही स्वादिष्ट बनेगी। kheera के छिलके को कभी भी ना फेंकें। यदि आपके घर में बहुत ज़्यादा कॉकरोच हैं तो इन्हें उस जगह पर रख दें जहां कॉकरोच आते हैं, इससे कॉकरोच भाग जाएंगे। यदि घर में पड़ी हुई ब्रेड सूख जाए तो इसको कभी भी फेंके ना। इसका चूरा बनाकर इसका उपयोग रसदार सब्जी को गाढ़ा करने में भी कर सकते हैं। इससे सब्जी का जायका भी बढ़ जाता है। उसके अलावा पकौड़ी और कटलेट बनाने में भी इसका प्रयोग किया जा सकता है। नींबू का रस निकालने के बाद छिलकों को धूप में सुखा लें। इन्हें कपड़े की अलमारी में जहाँ-तहाँ फैलाकर रख दें, इससे कीड़े भाग जाते हैं। इसके अलावा छिलकों में नमक भर लें और बॉटल में रखकर ढक्कन लगा दें। थोड़े समय बाद छिलके भूरे रंग के हो जाएं, तब इनको पानी से धोकर लंबाई में काट लें और जरा सी हींग, शक्कर व लाल मिर्च पीस, पीस कर इस पर बुरक दें। चटपटा अचार तैयार होगा। काटे हुए नींबू के छिलके थोड़े पानी में उबालें और छान लें। इस पानी में ठंडा जल मिलाकर स्नान करें, शरीर में ताजगी आएगी और शरीर महक उठेगा। केले के छिलके को फेंकने के बजाय इससे चमड़े का जूता रगड़कर साफ करें, जूतों में नई जान और नई चमक आ जाएगी। चाय बनाने के बाद चाय की पत्ती को सादे पानी में डालकर उबालें और छान लें। इस पानी से खिड़की व अलमारी के कांच तथा दर्पण धोकर पोंछ लें, ये बिल्कुल साफ हो जाएंगे। चाय की पत्ती के पानी को पौधों में डालने से पौधों में एक नई जान आ जाती है।
किंतु इस पत्ती व पानी में चीनी का असर नहीं होना चाहिए, अन्यथा पौधों में कीड़े लग जाएगा। तो दोस्तों, इस वीडियो को यहीं पर विराम देते हैं और अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को अपने दोस्तों या रिलेटिव्स के साथ ज़रूर शेयर करें। हो सकता है आपके शेयर करने से आपके साथ साथ उनको भी फ़ायदा पहुंचे। अगर आपका कोई भी सवाल या सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, जिससे कि हमें पता चलेगा कि हमारे नुस्खे आप सभी के लिए कितने कारगर सिद्ध हो रहे हैं। और मैं आपसे ये कहना चाहूँगी कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल यानी कि gharelu nuskhe ka gyan को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों को भी सब्सक्राइब करने के लिए रिकमेंड करें, जिससे हमारे चैनल पे दिए गए घरेलू टिप्स और gharelu nuskhe उनके लिए भी फ़ायदेमंद हों। और सब्सक्राइब करने के लिए आपको केवल वीडियो के नीचे दिए गए लाल कलर के बटन को दबाना है। तो दोस्तों, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।